अपनी चॉकलेटी बॉय ईमेज के साथ फेमस कार्तिक आर्यन जल्द ही एक एक्शन फिल्म में नजर आने वाले हैं। कार्तिक ने अपने दम पर बॉलीवुड में अपनी जगह बनाई है और बिना किसी गॉड फादर के अपने करियर को ऊंचाइयों पर लेकर गए हैं। लंबे स्ट्रगल के बाद फिल्म सोनु के टीटू की स्वीटी ने कार्तिक को बॉलीवुड में पहचान दिलाई। उसके बाद कार्तिक ने बहुत सी हिट फिल्में दी, पर सभी फिल्मों में कार्तिक ने कॉमेडी जॉनर का किरदार निभाया। कार्तिक की फिल्मों की चॉइस से उनकी इमेज एक कॉमिक हीरो वाली बन गई, पर इस वजह से उनके फैंस को उनका एक्शन हीरो वाला अवतार देखने को नहीं मिल पाया। लंबे समय से कार्तिक के फैंस उन्हें एक दमदार एक्शन फिल्म करते देखना चाहते थे। अब लगता है कि कार्तिक और उनके फैंस की ये इच्छा जल्द पूरी होने वाली है। कार्तिक को एक्शन अवतार में बड़े पर्दे पर लाने का ख्वाब ब्लॉकबस्टर फिल्म तानाजी के डायरेक्टर Om Raut सच करने जा रहे हैं। लंबे वक्त तक चर्चाओं में रहने के बाद फाइनली रविवार को इस फिल्म की ऑफिशियल अनाउंसमेंट हो गई है। तानाजी की तरह ये फिल्म भी 3D में ही बनाई जाएगी और फिल्म का निर्माण Bhushan Kumar करेंगे। इससे पहले भी भूषण कार्तिक की तीन फिल्मों को प्रोड्यूस कर चुके हैं, जिनमें से एक कार्तिक के करियर की पहली हिट सोनु के टीटू की स्वीटी और Pati Patni aur Woh के अलावा कार्तिक की अपकमिंग फिल्म भूल भुलैया टू है। भूषण इससे पहले Om Raut की फिल्म तानाजी को भी प्रोड्यूस कर चुके हैं। भूषण ने फिल्म के बारे में बात करते हुए कहा कि ओम ने जो स्क्रिप्ट लिखी है उस पर कार्तिक फिट बैठते हैं। ओम का विजन और पैशन मैं तानाजी में देख चुका हूं, इसलिए अब मैं उनकी अगली फिल्म भी प्रोड्यूस कर रहा हूं। यह फिल्म अपनी तरह की एक अलग ही फास्ट पेस एक्शन फिल्म होगी।